नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 36 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है कि अभी इनकी जॉब में इश्यूज चल रही हैं, तो आगे जॉब मिलने के कब से चांसेस हैं और कैसा मिलेगा, पहला क्वेश्चन। दूसरा, इनका जीवन लग्जरियस रहेगा कि नहीं। तीसरा, विदेशी धरती से धन लाभ या परमानेंट सेटलमेंट के योग हैं कि नहीं। चौथा, भाग्य रेखा की क्या स्थिति है हथेली पर। तो निश्चिंत रहे, आपके सारे क्वेश्चंस को एक एक करके कवर किया जाएगा। पहले तो मैं इनके हथेली पर जो विशेषकर योग है उसको भी मैं बताऊंगा वीडियो के माध्यम से। पहले मैं उसी को बता बताता हूं आपको। तो एक क्लोजअप पिक मैं इनका दिखाना चाहूँगा। तो ये इनका एक क्लोजअप पिक है। अभी रिसेंटली इनकी हथेली पर ना बुध रेखा कमाल की डेवलप कर रही है। तो मैंने इनको फ़ोन पे बताया कि आने वाले समय में ना आपके जीवन पर बिजनेस प्रॉस्पेक्टस को लेके बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं। अब आप इसको फील करिए, स्ट्रांग बुध रेखा इनकी, स्ट्रांग बुध रेखा इनकी आगे डेवलप कर रही है। फिलहाल ये डेवलपिंग स्टेज में नहीं है, लेकिन जैसी इसकी आकृति है और जैसी इस किस हिसाब किताब से ये चल रही है, इसके अकॉर्डिंगली ये बुध रेखा बहुत ही शानदार बनेगी, बहुत शानदार। दूसरा, इनकी हथेली पर ना इनकी फेट लाइन, इनकी फेट लाइन अब अगर आप फील करो तो यहाँ पर से कुछ धूमिल अवस्था मुझे प्रतीत हो रही है। यहाँ पर से भी कुछ धूमिल अवस्था थी, तो वैसा कोई विशेषकर फल इस धूमिल अवस्था वाले फेट लाइन का नहीं मिलता है। तो इनकी फेट लाइन जो सक्रिय है ना, ये 40 इयर्स के अराउंड से सक्रिय है। यहाँ से इनकी फेट लाइन पतली होकर आगे बढ़ रही है। तो ये फेट लाइन का फल इनको 40 इयर्स के अराउंड से मिलेगा। अब इनकी जीवन रेखा को मैं थोड़ा क्लियर व्यू देता हूँ आपको। अगर इनकी जीवन रेखा देखो ना, तो यहाँ पर से एक डिस्ट्रैक्शन था, एक राहु लाइन का कट था। ऐसे कट तो पहले भी था, पहले भी दो कट्स मुझे दिखे थे इनकी हथेली पर, लेकिन अभी जो इनकी आयु है ना, इस आयु के अकॉर्डिंगली अगर मैं बोलूँ, जो कट्स है इनका 36 का एज चल रहा है, ठीक है। तो इनका 36 का एज अभी चल रहा है, 36 की एज प्रगति पर है। वहीं पर से अगर आप फील करें ना, तो ये तकरीबन आपकी 36 ईयर की कट है। तो इस समय आपको दिक्कतें चल रही हैं। इससे पहले 35 में एक प्रोग्रेस लाइन था, तो उस समय कुछ बेनिफिट हुआ होगा, लेकिन 36 में कट है, तो ये एक साल का ये दिक्कत इंडिकेट कर रहा है। उसके बाद इनका कट जो है ना, ये तकरीबन आप 38 इयर्स का मान लो, लेकिन इस कट का कोई विशेष दुष्प्रभाव इसलिए नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर इनकी जीवन रेखा ना ओवरलैपिंग है। ओवरलैपिंग नहीं है, इनकी जीवन रेखा ऐसे कुछ स्थिति बनाई हुई है, मतलब पॉजिटिव चेंजेस दर्शा रही है। तो इस समय आपको पॉजिटिव चेंजेस मिलेगा। ये आपकी 38 39 इयर्स की एज है।
अगर आप इस चीज़ को फील करें तो यहाँ पर से देखिए, एक लाइन यहाँ से गई और एक यहाँ से हल्की निकली और राहु लाइन ना पूरी तरह से कट नहीं कर पाई। तो ये जो निकलना था, प्रोग्रेस जो होना था वो हो गया, लेकिन जो ये कट है ना हल्का सा, ये क्या करेगा ना, ये थोड़ी विषम परिस्थिति बना देगा। उस समय होगा क्या, इनको लगेगा कि मेरा नौकरी नहीं मिलेगा, मुझे अच्छा जॉब नहीं मिलेगा, लेकिन उस समय इनको जॉब मिल जाएगा और अच्छे जॉब की जो आप उम्मीद करो वो आपके 40 इयर्स के राउंड से मुझे दिख रहा है, क्योंकि इसके पहले ना फेट लाइन में दिक्कतें हैं। तो यहाँ पर आपको जॉब मिलेगा, सर्वाइव कर लेंगे, मेरे द्वारा उपाय भी दिया जाएगा, लेकिन जो 40 इयर्स के बाद की आपकी फेट लाइन है ना, ये आपको अच्छी तरक्की देगी जीवन पर। और यहाँ पर देखो हल्का एक 40 इयर्स में एक और कट भी है, तो 40 इयर्स के बाद स्थितियाँ इनकी सामान्य हो रही है। उसके बाद कोई राहु लाइन नहीं है, ये कोई राहु लाइन नहीं, इसको मैं मानूँगा। तो 40 इयर्स तक दिक्कतें हैं आपकी जीवन रेखा मुझे दिखा रही है, तो मैं इसका आपको उपाय दूंगा। उसके बाद की आपकी स्थिति बहुत अच्छी है और एक बड़ी प्रगति का योग भी है जो कि आपकी 51 में बन रही है और यहाँ पर से एक मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग भी डेवलप कर रही है। तो इस समय आपकी इच्छाओं की पूर्ति के बहुत ही स्ट्रांग समय मैं फील कर पा रहा हूँ। इससे पहले थोड़ा स्ट्रगलिंग रहेगा, कभी क्या होगा ना, एक साल अच्छा हो गया, दो साल ख़राब हो गया। अब उस साल को भी मैं आपको दिखा दूँ तो अभी इनकी जो एज चल रही है वो अभी 36 की प्रगति पर है। वहाँ पर एक राहु लाइन आपने देख लिया और एक 38 में भी आपने देख लिया और एक तकरीबन आपकी 40 में। तो ये जो आपका 4-5 साल का अवधि है ना, इसमें दिक्कतें हैं। बीच बीच में ऑक्सीजन की प्राप्ति हुई है, 38 में जॉब मिल जाएगा, फिर 40 में कोई परेशानी आ जाएगी। तो इसके लिए मैं आपको उपाय दूंगा। राहु के लिए तो एक उपाय है कि आप महादेव की पूजा करें, वो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी एडिशनल उपाय भी मेरे द्वारा दिया जाएगा आपको, जो आपके लिए काफ़ी सटीक साबित होगी। तो मूलतः 40 के बाद आपकी स्थितियां काफ़ी सामान्य है और आपकी जीवन रेखा, आपकी भाग्य रेखा से भी और आपकी जीवन रेखा से भी आयु दीर्घायु है। तो अभी इनके क्वेश्चंस की तरफ चलता हूं कि इनकी मन चाही नौकरी की प्राप्ति। देखिए फिलहाल तो मुझे नहीं दिख रहा। 38 में आपको एक मध्यम स्तरीय नौकरी मिलेगी जिससे आप अच्छी तरह सर्वाइव कर जाओ। और अभी जो आपका आयु चल रहा है, आपका क्वेश्चन हो सकता है कि अभी कैसे मैं निकालूं। तो देखिए एक प्रगति का योग तो यहाँ भी बने हुए हैं, तो अभी आपका जॉब हो जाएगा। इसका अवधि इस राहु लाइन का 8-9 मंथ का होगा या मैक्सिमम एक साल का होगा। उसके बाद की आपकी नौकरी मिल जाएगी। फिर एक 38 में हल्की सी झकझोलेगी आपको, एक विषम परिस्थिति बनेगी और उस समय कोई प्रगति होगी आपके जीवन पर। विषम परिस्थिति बनी, प्रगति हो गई। 40 में फिर थोड़ी दिक्कतें आ सकती हैं, लेकिन अभी इसका उपाय आप कर लेंगे तो वो दिक्कतें कम हो जाएंगी। फिर उसके बाद से आपकी जीवन रेखा काफ़ी स्मूथ है। तो ये कुछ क्वेश्चंस था इनका जॉब के रिगार्डिंग, जिसका मैंने अभी क्लियर किया। बाकी लग्जरी लाइफ को लेके तो देखिए, जैसे आपके शुक्र अच्छी हैं तो ये तो 100% वाली बात है कि आपको लग्जरी लाइफ का सुख मिलता है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। और दूसरी मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग है, तो इंसान एक से ज़्यादा जब प्रॉपर्टी बनाता है तो एक प्रॉपर्टी क्या फुल लग्जरियस नहीं बना सकता?
अवश्य बना सकता है। तो भाग्य रेखा भी आपके साथ है, मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग भी अच्छे, शुक्र भी डेवलप कर रही है। और दूसरी देखो अच्छा समय आने का परिचय कैसे होता है। एक तो आपकी मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग बन गए, दूसरी आपकी बुद्ध लाइन डेवलप कर रही है, और तीसरी जीवन रेखा से फोर्टी के बाद सारे राहु लाइन खत्म हो रहे हैं। तो इस केस में व्यक्ति को फायदा मिलता ही है, क्योंकि स्थितियाँ एकदम साफ साफ मुझे स्पष्ट रूप से दिख रही है। तो ये इनका तीसरा क्वेश्चन था। चौथा क्वेश्चन है फेट लाइन इनकी कैसी है। देखिए फेट लाइन तो आपकी है गड़बड़, स्टार्टिंग से ही गड़बड़ रही, स्टार्टिंग से स्ट्रगल रहा होगा, लेकिन आपके स्ट्रगलिंग फेज खत्म हो जाएगा फोर्टी के बाद। उस समय से आपकी स्थितियाँ काफ़ी सामान्य और काफ़ी अच्छी चल रही हैं। चूँकि आपके ग्रहों में अच्छी स्ट्रेंथ थी जो कि बेस होती है, तो व्यक्ति का जीवन चल गया होगा, लेकिन भाग्य के रिगार्डिंग इनको हमेशा एक शिकायत रहा होगा कि मेरा भाग्य मुझे साथ नहीं देता। ये इनके फेट लाइन के विषय में एक सच मैं बता रहा हूँ आपको। और यहाँ से इनकी फेट लाइन पतली है जैसा मुझे चाहिए। तो ये इनके कुछ क्वेश्चंस थे, बाकी मैं इनके पाम का भी जनरल एनालिसिस करूंगा, वहाँ से इनके जो छोटे बड़े क्वेश्चंस हैं ना उसको मैं पूर्णतः कवर कर लूँगा। तो अभी मैं दूसरा पिक इनका दिखाना चाहूँगा जिस पे पाम की पूरी स्थिति क्लियर है। तो ये इनका दूसरा पिक है। सर्वप्रथम इनके पाम के शेप को देखूंगा। स्क्वायरिस पाम है तो मध्य मेष का सफलता मिलती है और सारे ग्रहों में मूलतः स्ट्रेंथ है। चंद्रमा थोड़ा सा इनका वीक है, थोड़ा नहीं मध्यम स्तरीय चंद्रमा है, तो व्यक्ति थोड़ा इमेजनरी लाइफ में ज़्यादा रहता है और ये लोग सोच लेते हैं पहले, करते बाद में है। तो ये थोड़ा सा आपको कोशिश करना पड़ेगा इसके रिगार्डिंग, मैं आपको बताऊंगा। बाकी शुक्र इनका प्रबल है तो लाइफ टाइम दिक्कत नहीं होगी, मैंने पहले भी बताया है। गद्देदार अवस्था है तो राज्यों का फल 55% के अराउंड मिल रहा है। फिर देखिए गुलाबी भी है तो धन को अट्रैक्ट करती है। पैसे की मूलतः इन लोगों को दिक्कत नहीं होती क्योंकि स्थितियां हैं, ये लोग पैसे कमा लेते हैं, ये जानते हैं पैसा कमाना। फिर देखिए इनके तले पर थंब, तो व्यक्तित्व शानदार स्ट्रांग व्यक्तित्व है, यवा आकृति है, सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन अगर इस थंब को क्लियरली देखें ना तो ये यवा आकृति बन रही है, फिलहाल अभी बनी नहीं है, तो अभी थोड़ा सपोर्ट में इनको कभी कभी क्या होता है ना, कमी आ जाता है, लेकिन फिर इनके आगे चल के सपोर्ट इनको मिलेगा जब ये बन जाएगी। अभी फिलहाल तो एक लाइन को अगर मैं डिनोट करूं तो जो भी अपने जीवन पर है अपने दम पर है। इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति काफ़ी अच्छी है। पहले तो लाइफ को सेट करना है, फिर बहुत कुछ करना है लाइफ पर, वो ये करते भी हैं। थंब अच्छा है नो डाउट। फिर देखिए इनके तले पर समझदारी के लोग, ये भी काफ़ी अच्छी बन रही है। तो चूंकि आपका समय ही थोड़ा वीक है जिस वजह से आपके जीवन पर परेशानी आ रही है, बट आपका समझदारी लेवल बहुत अच्छा है और जो समझदार रहते हैं ना वो पैसे कमा ही लेते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि समझदार रहोगे और शुक्र अच्छा रहेगा तो फिर खराब समय में भी आप इजी वे में सर्वाइव कर लेते हैं। दूसरी देखिए तो इनकी खड़ी लाइन है, तो व्यक्ति काफ़ी दिल से अच्छा है, किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं है, कोई गलत भावना नहीं। बृहस्पति फिंगर हल्की ऊंची जा रही है सन से, तो इस केस में क्या होता है ना कि व्यक्ति लीडरशिप क्वालिटी वाला होता है, ये किसी के अंडर कार्य नहीं करते, मजबूरी वश अगर इनको करना पड़े तो वो अलग बात है। फिर देखिए इनकी अटैचमेंट, तो इस केस में व्यक्ति को कैलकुलेटिव रहना पड़ता है और रहना भी ज़रूरी है, क्योंकि खर्च की स्थिति काफ़ी बन रही है। इस केस में व्यक्ति के खर्च ज़रूरत से ज़्यादा होते हैं, आय से ज़्यादा खर्च होते हैं। अभी आप देखिए बुध फिंगर इनकी बड़ी है तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा कम्युनिकेशन स्किल में अच्छे होते हैं। ये लोग किसी को भी अपनी बातें ईजी वे में समझा देते हैं और ईजी वे में कन्विंस कर लेते हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है, अगर आप इस क्षेत्र में कार्य करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा, गारंटी हमारी है। फिर देखिए इनके हथेली पर बृहस्पति, इनकी बृहस्पति यहाँ से दबाव थी, तो प्रारंभिक समय में या कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में स्टार्टिंग में प्रॉब्लम्स आई होंगी, पारिवारिक टेंशन भी इस पर हल्की फुल्की रहती है। फिर इनकी बृहस्पति सामान्य थी और बृहस्पति पर भी एक बेहतरीन इंडिकेशन डेवलप कर रहा है, तो ये आपकी अथॉरिटी पोस्ट का प्राप्ति करा रहा है। तो ये क्या होता है ना कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके 36 तक ही हो, अगर जीवन रेखा पर राहु लाइन हो, क्लियर कट हो, तो व्यक्ति को 40 इयर्स में भी मिलता है, बट मिलता ज़रूर है। मतलब ये बृहस्पति के नेगेटिविटी को दूर करने में काफ़ी ज़्यादा सहायक होता है। बृहस्पति इनकी अच्छी है और कुछ लाइंस बने हुए तो परोपकार के कार्य करेंगे, लोगों के प्रति अच्छी भावना है आपकी। और फिर आपकी बृहस्पति अगर ये स्क्वायर बनता है तो अच्छी खासी स्ट्रेंथ वाली बन जाएगी, नेगेटिविटी को दूर करके तो आपकी बृहस्पति का अच्छा फल आपको मिलेगा, जो कि आपके कार्य क्षेत्र में वृद्धि करना, वैल्यू मान सम्मान का पात्र बनना, आपके द्वारा कुछ ऐसे कार्य किए जाएँगे जिससे लोग आपको वैल्यू मान सम्मान दें। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी मेहनती है, मेहनत का फल इनको मिल जाता है 60% के अराउंड। और भाग्य रेखा इनकी जीवन के लास्ट पीरियड में ना काफ़ी उम्दा है, काफ़ी उम्दा। इस केस में आपको फल मिलेगा। डिस्टर्ब शुक्र वाले मुझे दिख रहा है थोड़ा, ये देखो इस केस में क्या होता है ना, 25 से लेकर 33 वर्षों के बीच में परेशानी आती है, तो वो परेशानी फैमिली की भी हो सकती है, वो परेशानी आपके कार्य क्षेत्र जो कार्य आप करते हैं उसके रिगार्डिंग भी हो सकती है। फिर देखिए इनके हथेली पर लाइन ऑफ एजुकेशन, बड़ी खूबसूरत लाइन ऑफ एजुकेशन है। दिमाग के तो काफ़ी बली हैं आप, काफ़ी तेज हैं। और अभी इनकी सूर्य रेखा डेवलप कर रही है, और जब आपकी सूर्य रेखा डेवलप करती है ना तो आपको ये इंडिकेशंस देती है आपके हाथ के द्वारा कि व्यक्ति सोच रहा है कुछ करने हेतु, व्यक्ति चाह रहा है कुछ करने हेतु। और जब सूर्य रेखा तो डिस्टर्ब होना, जैसे इस हथेली पे मुझे फील हो रही है, फिलहाल मुझे कोई स्ट्रांग सूर्य रेखा नहीं दिख रही है, तो व्यक्ति का एक सोर्स ऑफ इनकम रहता है, लेकिन कभी-कभी वो मिट भी जाता है। मतलब कि सूर्य रेखा प्रबल ना हो तो कभी जॉब से आप छूट गए, कभी आपकी इनकम नहीं हुई, कभी ज़्यादा हो गई, मतलब कोई फिक्स नहीं होता। यही सूर्य रेखा अगर आपकी अभी जैसे बन रही है, अगर बन जाती है तो ये इसके बहुत अच्छे फल आ जाएंगे आपको, एक सोर्स ऑफ इनकम तो डेफिनेटली बना रहेगा। लेकिन पैतृक संपत्ति का साथ यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ, और दूसरी यहाँ पर से डेवलप हो रही है सूर्य रेखा, ये बनेगी तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट। सूर्य प्रधान है तो व्यक्ति को नेम फेम चाहिए, कमाते भी है। बुध काफ़ी शानदार, दिमाग के काफ़ी अच्छे, जल्दी ये लोग पैनिक नहीं होते, ये लोग चीज़ों को समझते हैं, ये लोग ख़राब समय में भी सोचते हैं कि ईश्वर मेरा टेस्ट ले रहा है, मैं इसको पास करूंगा और आगे बढ़ूंगा, कुछ बड़ा करके दिखाऊंगा। ये इनकी थिंकिंग रहती है, ये चीज़ें मैं देख रहा हूँ। और बाकी इनकी विदेशी धरती से धन लाभ सेटलमेंट को लेकर एक प्रश्न भी था, और एक लाइन आपकी डेवलप करी, इस केस में आपको मिलने के चांसेस है, जो आपकी इच्छा है कि विदेश से कमाओ, विदेश में अर्न करो, वो चीज़ें हो सकती हैं।
और इनकी अभी देखो खड़ी लाइन है बुद्ध पर, तो व्यक्ति काफ़ी कैलकुलेटिव और व्यक्ति को पता होता है कि कहाँ से पैसे कमाना है। ये लोग पैसे कमा भी लेते, इतने दिमाग के तेज होते हैं, नो डाउट। मंगल अच्छा है तो एनर्जी अच्छी है, पराक्रम अच्छा है और हिम्मती भी अच्छे है। जब आपका मंगल अच्छा होता है ना तो व्यक्ति जल्दी घबराता नहीं, क्योंकि वो जानता है कि मैं कर लूँगा। क्योंकि आपकी जब पराक्रम अच्छी होती है ना तो आप भय नहीं खाते कभी। आपको ये लगता है कि मैं ये कर सकता हूँ, मेरे द्वारा ही ये होगा और मैं हंड्रेड परसेंट करूँगा। ये एक फीलिंग्स आ जाती है अंदर में, क्योंकि आपको एनर्जी प्रदान कर रही है। और जब आपको एनर्जी मिलती है तो आप डरते नहीं कभी। डरते कौन है? या तो रोगी या तो बहुत बड़े भोगी, क्योंकि उनकी जीवन पर बहुत सुख है, वो डरेंगे कि मेरा सुख छिन तो नहीं जाएगा। और जो रोगी है उनके जीवन पर तो कुछ है ही नहीं, वो डरेंगे कब लुढ़क जाऊंगा मैं। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं। और मंगल जब आपका अच्छा हो तो आप ना तो बहुत रोगी बनते हैं और ना ही बहुत डरपोक होते हैं आप। और मंगल आपकी काफ़ी अच्छी, पराक्रम काफ़ी अच्छी दर्शा रही है, लॉजिकल हैं, चीज़ों को समझते हैं अच्छे तरीके से और एक प्रॉपर्टी बना पाएंगे। अगर प्रॉपर्टी का योग होगा मल्टीपल प्रॉपर्टी का तो एक से ज़्यादा बना पाएंगे। अब इनके चंद्रमा देखो, ये चंद्रमा इनकी बढ़िया है, कर्व ली हुई है, लेकिन यहाँ से पूरा पूरा फ्लैट है, तो व्यक्ति इमेजनरी लाइफ में ज़्यादा जीता है। तो इसमें क्या होता है ना कि आप प्लान तो बहुत करोगे, इम्प्लीमेंट करने में परेशानी आती है, क्योंकि थोड़ा आप सोच लेते हैं ज़्यादा और करने वक्त थोड़ा परेशान हो जाते हैं। इसके लिए मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा आप सोचे कम, करे ज़्यादा। अगर ये चीज़ें आपके साथ नहीं हो रही, आपने इसमें सुधार कर लिया तो वेल एंड गुड, नहीं तो इसमें करने की आवश्यकता है। और चंद्र आपका वैसे बाकी काफ़ी अच्छा है, विदेश धरती से धन लाभ के लाइन्स भी बने हुए हैं, तो इस केस में व्यक्ति को विदेशी धरती से धन लाभ होता है। लाइन्स बेसिकली इनकी ये बन रही है, और ये तो एक माइंड रेखा का ब्रांच था। तो ये एक लाइन यहाँ से डेवलप करी है, अगर ये बनेगी तो आपको बेनिफिट कराएगी। फिर अभी तो केतु पर्वत पर कुछ ऐसा इंडिकेशंस नहीं है। आपकी जीवन रेखा, आपकी जो सॉरी आपकी जो शुक्र है वो काफ़ी प्रबल है। इनके हथेली पढ़ना, इनके शुक्र लाजवाब है, मतलब बेहतरीन बेहतरीन में से एक उच्चतम अवस्था। आप अगर शुक्र को प्रेस करेंगे तो काफ़ी अंदर तक प्रेस होगा। तो ये शुक्र अच्छा, कोई विशेष डिस्ट्रैक्शंस की लाइन भी नहीं, मणि की खूबसूरत लाइन्स है और उसी मणि के लाइन्स के साथ स्क्वायर्स वगैरह बने हुए हैं। तो इस केस में व्यक्ति को प्रॉपर्टी का सुख मिलता है। शुक्र प्रधान हो तो वाइफ का अच्छा सपोर्ट, पारिवारिक स्थिति काफ़ी अच्छी रहती है, सपोर्ट मिलता है बेसिकली, और व्यक्ति का जीवन लग्जरियस बीतता है। और जीवन रेखा पर विशेष डिस्ट्रैक्शन ना हो तो व्यक्ति को ज़्यादा फल मिलता है, और डिस्ट्रैक्शंस हो भी तो भी इनके पास पैसे कहीं ना कहीं से आ ही जाते हैं। और पर्सनालिटी वाइज ये काफ़ी अच्छे होते हैं, लग्जरी की लाइंस भी बनी हुई हैं। और मंगल पे भी देखो तो कुछ लाइंस हैं, कुछ लाइंस मंगल रेखा भी अच्छी हैं और दूसरी स्क्वायर्स भी अच्छे हैं, तो व्यक्ति को प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा। और मंगल तो ज़बरदस्त है, सैनिक की तरह दम, पराक्रम लाजवाब।
और इनकी जो मंगल रेखा है ना, ये आपका आयु को सूचक कर रही है। और देखिए खूबसूरत चीज़ इनके हथेली पर हुआ है। तो इस राहु लाइन के फल में ये तो खुद थर्टी परसेंट का डिक्रीजमेंट आ गया। क्यों आ गया? क्योंकि आपकी मंगल रेखा थी और उसी पीरियड में थे जिस समय आपका राहु लाइन था। तो इसके कोई बहुत दुष्प्रभाव, ऐसे विषम दुष्प्रभाव नहीं होंगे जो आपको बहुत परेशान करे। लेकिन हाँ सेवेंटी परसेंट भी आया तो थोड़ा परेशान तो आपको करेगा, लेकिन थर्टी परसेंट एक खुशी की बात है, इसने ये कम कर दिया। फिर देखिए इनकी जीवन रेखा, लाजवाब जीवन रेखा तो सेवेंटी फाइव ईयर प्लस, आयु को लेकर टेंशन नहीं है। फोर्टी के बाद स्थितियां समान जो अर्लियर समझाया गया, और फिफ्टी वन में बड़ी तरक्की। ये forty eight to forty nine के बीच की ही तरक्की है, लेकिन मूलतः ये पचास तक चली ही जाएगी। पचास में बहुत अच्छी तरक्की, उसके बाद से जीवन रेखा काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और व्यक्ति को इसका फल मिल पाता है। चूँकि मैं इस प्रोग्रेस लाइन को इसलिए इतना फोकस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऐसे ही आपकी फोर्टी के बाद अच्छी तरक्की है, पचास में तो डेफिनेटली है। फिर देखिए इनकी स्टार्टिंग फेज में माइंड रेखा में डिस्ट्रैक्शन था, प्रारंभिक समय में दबाव रहा होगा, लेकिन इसके बाद से इनकी माइंड रेखा ज़बरदस्त हो गई और दो दो ब्रांचेस खुलते हुए नजर आ रही है। तो इस केस में व्यक्ति का दिमाग काफ़ी अच्छा एक्टिव रहता है, चल पाता है। अगर आप इस कष्ट को झेल रहे इतने राहु लाइन को, तो कहीं ना कहीं अपने माइंड के पावर के दम पर वो पावर मुझे काफ़ी अच्छी दिख रही है। और इनकी हार्ट लाइन भी काफ़ी शानदार है, तो व्यक्ति दिल दिमाग से काफ़ी तंदुरुस्त होते हैं, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है, कोई संदेह वाली बात नहीं। जुपिटर तक गई है तो व्यक्ति परिवार से प्यार करने वाला, नो डाउट। भाग्य रेखा स्टार्टिंग से तो मिसिंग थी, यहाँ पर 28 से हल्की हल्की बनते हुए नजर भी आई और 36 से चल भी रही है, लेकिन मूल जो इनकी भाग्य रेखा है 38 के बाद बहुत गजब की है और मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग के साथ तो प्रॉपर्टी का सुख मिलता है जीवन का लास्ट पीरियड तक, नो डाउट। और इनकी जो बुद्ध रेखा बन रही है इसका फल ये बन जाती क्लियर, इसका फल तो गजब का मिलेगा क्योंकि ये बड़ी ग्रेटर ट्रायंगल बनाएगी। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं तो हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।